आईपीएल में पिछले कुछ सालों में ऑन एन एवरेज परफॉर्मेंस करने के बाद ipl 2024 के लिए Kolkata Knight Riders की टीम अब पूरी तरह से तैयार है। मतलब जिस चीज की जरूरत इस टीम को थी वो इनको मिल चुका है। गौतम गंभीर का साथ मिल चुका है। हमें याद है गंभीर जब आईपीएल में kkr की कप्तानी करते थे तो इनको दो ट्रॉफी जिताई थी और एक एग्रेसिव इन्वायरमेंट अपनी टीम में लाते थे जिससे खिलाड़ियों में एक एनर्जी वाली पावर होती थी। और अब ipl 2024 में ये पूरी तरह से क्रिकेट पे फोकस करेंगे। हमने आपको telegram पे ही बताया था कि इन्होंने पॉलिटिक्स को छोड़ दिया है और इसी वजह से हम कहते हैं कि हमें telegram पे ज्वाइन कर दीजिए, वहां पे क्रिकेट से जुड़ी सारी खबरें हम सबसे पहले देने की पूरी कोशिश करते हैं। और इसी वजह से इस साल kkr के फैंस को अपनी टीम से काफी ज्यादा उम्मीदें हैं। इसी के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, यानी कि Kolkata Knight Riders के टीम के स्क्वाड के बारे में डिस्कस करेंगे, उनके पूरा एनालिसिस करेंगे, एक एक खिलाड़ियों के बारे में आपको बताएंगे और आखिर में हर एक पहलू को रेट भी करेंगे। तो ओवरऑल स्क्वाड एनालिसिस जानने के लिए आपको कुछ नहीं करना, बस हमारी वीडियो को अंत तक देखना है। और सबसे पहले बात होगी हमेशा की तरह बैट्समैनों की, बल्लेबाजों की। तो इस टीम के पास प्रॉपर सात बल्लेबाज हैं। सबसे पहले नीतीश राणा हो गए, उसके बाद रिंकू सिंह, जेसन रॉय, श्रेयस अय्यर, मनीष पांडे, रमनदीप सिंह और साकिब हुसैन। तो ये सात बल्लेबाज हैं Kolkata Knight Riders के टीम के पास फॉर ipl 2024। तो ज्यादातर इनके पुराने ही बल्लेबाज हैं, लेकिन कुछ नए बल्लेबाज भी इस टीम में दिख रहे हैं। जैसे कि हम लोग बात करते हैं साकिब हुसैन के बारे में, तो ये एक इंडियन यंग यंग खिलाड़ी हैं। kkr की टीम में इनको प्लेइंग इलेवन में मौका मिले ना मिले ये तो आने वाला समय ही बताएगा, लेकिन साकिब हुसैन डोमेस्टिक क्रिकेट में शायद अच्छा परफॉर्मेंस किए थे, kkr ने इन्हें खरीदा है, तो हो सकता है प्लेइंग इलेवन में भी मौका मिल जाए अगर कोई खिलाड़ी का फॉर्म या फिर इंजरी का इशू आता है तो। रमनदीप सिंह को हमने मुंबई के टीम में देखा है, जो कि kkr के एक और खिलाड़ी है, ये गेंदबाजी भी कर लेते हैं, लेकिन पूरी तरह से प्रॉपर बैट्समैन का रोल इनका ज़्यादा अहम हो सकता है kkr के टीम में। दैट्स वाई ये इस समय बैट्समैनों की कैटेगरी में है और kkr की टीम प्लेइंग इलेवन में मौका देती है तो थोड़ा इस खिलाड़ी के बारे में भी हमें पता चलेगा। मनीष पांडे को तो आप सभी जानते होंगे, kkr के बहुत ही पुराने खिलाड़ी हैं और kkr के लिए बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने किया है बीते कुछ सालों में। पिछले डिकेड के बारे में अगर हम लोग जाएं 2014, 2013 या 2012 के आईपीएल में kkr के लिए उन्होंने अच्छा खेला है, अच्छा परफॉर्मेंस किया है। जेसन रॉय kkr के लिए लास्ट ईयर भी हमने इनको देखा था और ipl 2024 में भी एक बार फिर से हम इन्हें kkr के जर्सी में ही देखेंगे। ऑफ कोर्स ये रिटेन हुए हैं। श्रेयस अय्यर इनके कप्तान की वापसी हो गई, तो इनके बारे में मैं ज़्यादा बताने वाला नहीं, क्योंकि आपको पता है इस समय तो काफ़ी कुछ उनके साथ हो रहा है। हाल ही में बीसीसीआई के एनुअल कॉन्ट्रैक्ट से भी उनको हटाया गया। बट ठीक है, आईपीएल से इसका कोई लेना देना नहीं है, आईपीएल में वो तो उनके कप्तान रहेंगे। रिंकू सिंह उसके बाद हैं, जो कि अब तो लॉर्ड रिंकू सिंह लोग उन्हें कहते हैं, जो कि एक खतरनाक खिलाड़ी बन के आएंगे, एक बेहतरीन फिनिशर बन के आएंगे, जो कि ऑब्वियसली kkr के लिए बहुत ही अच्छी खबर है। और नीतीश राणा के रूप में एक और इंडियन बल्लेबाज है, मिडिल ऑर्डर डिपेंडेबल बैट्समैन है। तो ओवरऑल kkr की बैटिंग जो है वो काफ़ी ज़्यादा मुझे स्ट्रेंथन दिख रही है, काफ़ी मजबूत है और 10 में से 9 स्टार तो kkr की बैटिंग आराम से ले जाएगी, क्योंकि इनके पास इंडियन बल्लेबाजों का काफ़ी अच्छा कोर है। और आईपीएल में अगर किसी टीम की बल्लेबाजी में इंडियन बल्लेबाज हैं, मतलब वो टीम कहीं ना कहीं बल्लेबाजी में अच्छा परफॉर्मेंस कर सकती है, ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो हम यहाँ पे 10 में से 9 स्टार इस टीम की बल्लेबाजी को देंगे ही देंगे। ऑलराउंडरों की तरफ चलते हैं तो इस टीम के पास ज़्यादा ऑलराउंडर नहीं है, कुल टोटल 6 ऑलराउंडर ही हैं इन टी, इस टीम के पास। वेंकटेश अय्यर हैं, अनुकूल रॉय हैं, अंगरीश रघुवंशी हैं, शेरफेन रदरफोर्ड, सुनील नारायण और आंद्रे रसल। तो ये 6 ऑलराउंडर हैं Kolkata Knight Riders के टीम के पास। 3 विदेशी हैं और 3 इंडियन हैं। विदेशी ऑलराउंडरों में रसेल सबसे बड़े इनके ऑलराउंडर हैं और सबसे मेन ऑलराउंडर भी इनके यही हैं। हालांकि ये सच है कि रसेल अपनी बुरी फॉर्म से जूझते हैं आईपीएल में, बाकी लीगों में तो ये ऑन एन एवरेज ठीक परफॉर्मेंस करते हैं, लेकिन आईपीएल में पिछले 2 सालों में इनका फॉर्म कुछ उस तरह का नहीं आया है जो 2018 और 2019 में आया था। उस रसेल को kkr की टीम बहुत ही मिस करती है। सुनील नारायण इनके पास है, जो कि बैटिंग में तो आप कुछ उतना देते नहीं है, क्योंकि नंबर 7 नंबर 8 पे वो बल्लेबाजी करने आएंगे। गेंदबाजी इनकी एक सबसे बड़ी प्लस पॉइंट है, जो कि हमेशा ही kkr को अच्छी मदद करती है। शेरफेन रदरफोर्ड एक और वेस्ट इंडीज खिलाड़ी, तीनों ही विदेशी खिलाड़ी इनके वेस्ट इंडीज के ही हैं ऑलराउंडरों में। तो शेरफेन रदरफोर्ड मेरे को पर्सनली काफ़ी बेटर ऑलराउंडर लगते हैं, मगर kkr की प्लेइंग इलेवन में इनकी जगह बनना थोड़ी मुश्किल है। रसेल चोटिल होते हैं तो तभी इनको मौका मिल सकता है, बाकी इस तरह से तो इनकी प्लेइंग इलेवन में जगह बननी नहीं है। लेकिन ये ठीक है, अच्छे ऑलराउंडर हैं, एक युवा ऑलराउंडर हैं, अब तो काफ़ी क्रिकेट खेल चुके हैं, लेकिन प्लेइंग इलेवन में मौका मिले तो ये भी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं ईडन गार्डन पे। अंगरीश रघुवंशी जैसे युवा ऑलराउंडर भी इस टीम के पास हैं, तो इन इन खिलाड़ियों को kkr की टीम अपनी प्लेइंग इलेवन में मौका दे सकती है। अगर kkr को अपने फ्यूचर बिल्ड करने हैं तो डेफिनेटली कुछ युवा खिलाड़ी को भी इनको प्लेइंग इलेवन में मौका देने होंगे। अनुकूल रॉय उसके अलावा है एक और भारतीय ऑलराउंडर जिनको हमने मुंबई के लिए भी खेलते हुए देखा है। ये इस प्लेइंग ये इस स्क्वाड का हिस्सा है, सॉरी स्क्वाड का हिस्सा है, प्लेइंग इलेवन का नहीं। और वेंकटेश अय्यर एक और है भारतीय ऑलराउंडर है, तो इनको तो हम जानते ही हैं, kkr के लिए खेल चुके हैं। तो वेंकटेश अय्यर है, ठीक है, बॉलिंग भी कर लेते हैं, विकेट भी निकाल के देते हैं, तो ये भी एक बेटर ऑप्शन हो सकते हैं kkr के लिए। ये ओपनिंग करेंगे और जब जरूरत पड़े तो गेंदबाजी भी करते हुए हम इनको देखेंगे। ऑलराउंडरों में इस टीम के पास काफ़ी ज़्यादा कमजोरियां हैं, इनके पास कोई भी एक प्रॉपर डिपेंडेबल ऑलराउंडर नहीं है, जैसा जडेजा हो गए या फिर सैम करन, मोइन अली टाइप के खिलाड़ी हो गए, उस टाइप से कोई एक प्रॉपर ऑलराउंडर इस टीम के पास नहीं है। तो मुझे यहाँ पे लगता है कि इस टीम को ऑन द पेपर 10 में से साढ़े सात स्टार ही मिलेंगे ऑलराउंडरों में। ऑलराउंडरों में कहीं ना कहीं kkr को एक दो और बेहतर ऑलराउंडर ऑप्शन से खरीदने चाहिए थे, लेकिन पर्स मनी में आपने जब एक खिलाड़ी पे इतने पैसे लगा देंगे तो कुछ ना कुछ तो आपसे छूटेगा ही, और वही हुआ है। ऑलराउंडरों में कुछ ना कुछ इनके टीम से छूटा है। तो खैर ऑलराउंडरों की बात बहुत हुई, अब चलते हैं विकेट कीपर बल्लेबाजों की तरफ। तो इनके पास दो विकेट कीपर बल्लेबाज हैं, सिर्फ दो ही हैं, बिल्कुल दो ही हैं, एक इंडियन एक विदेशी, रहमानुल्लाह गुरबाज और के एस भरत। तो ये दो विकेट कीपर बल्लेबाज हैं इस टीम के पास। नीलामी से पहले भी इनको विकेट कीपरों की जरूरत थी, नीलामी के बाद अब ipl 2024 के लिए भी इनके पास कोई बहुत बेहतर विकेट कीपर नहीं है। रहमानुल्लाह गुरबाज हैं, अफगानिस्तान के बेहतर खिलाड़ी हैं, लेकिन स्ट्राइक रेट का इनका मसला रहता है। मुझे पर्सनली लगता है कि रहमानुल्लाह गुरबाज कोई बहुत ही बड़े विकेट कीपर नहीं है, जो, जो कि जॉनी बेरिस्टो के तरह हो गए या फिर पंत हो गए या फिर और भी आप दूसरे विकेट कीपरों को देखिए, दूसरी टीमों को विकेट कीपरों को देखिए, के एस भरत भी हो गए, वो इस समय काफ़ी बुरे फॉर्म से जूझ रहे हैं। तो मतलब विकेट कीपर ठीक है, ऑन एन एवरेज देखा जाए तो अच्छे विकेट कीपर kkr के पास भी हैं, बट इससे और बेहतर के विकल्प इनके पास मौजूद हो सकते थे अगर kkr की टीम थोड़ी और बेटर प्लान के साथ जाती इन द ऑक्शन. ओवरऑल इनके विकेट कीपरों को भी हम 10 में से साढ़े सात स्टार ही देंगे। ऑन द पेपर तो कोई उतनी मजबूत दिख नहीं रही। ipl 2024 में हम उम्मीद करेंगे कि kkr की टीम इस 10 में से साढ़े सात स्टार को जो है वो रॉन्ग प्रूफ करे, क्योंकि हम सभी चाहते हैं कि सभी टीमें एक कॉम्पिटिटिव क्रिकेट खेले और kkr की टीम भी अच्छा परफॉर्मेंस करे। बॉलरों की तरफ चलते हैं, आखिरी पहलू की तरफ चलते हैं और गेंदबाजों में इनके पास आठ प्रॉपर गेंदबाज हैं, जो है वैभव अरोड़ा, हर्षित राणा, सुयाश शर्मा, वरुण चक्रवर्ती, चेतन सकरिया, मिचेल स्टार्क, मुजीबुर रहमान और दुष्मंता चमीरा। तो ये आठ गेंदबाज हैं Kolkata Knight Riders के टीम के पास, जिनमें ऑब्वियसली कुछ विदेशी गेंदबाज हैं और उसके अलावा इंडियन गेंदबाज भी हैं, तो दोनों का अच्छा कॉम्बिनेशन है kkr के टीम के पास। इनकी गेंदबाजी कहीं ना कहीं मजबूत दिख रही है। ipl 2024 में दुष्मंता चमीरा को इनको इन्होंने एज ए रिप्लेसमेंट साइन किया। गुस अटकिंसन जो कि इंग्लैंड के खिलाड़ी थे वो आईपीएल से ऑप्ट आउट किए, उनके रिप्लेसमेंट में दुष्मंता चमीरा है जो कि एक बेहतर विदेशी गेंदबाज हैं, खास तौर से पावर प्ले में ये बहुत ही अच्छी गेंदबाजी करके देने वाले हैं। इसके अलावा इनके सबसे महंगे खिलाड़ी, सबसे बड़े खिलाड़ी मिचेल स्टार्क तो है ही, 24 करोड़ 75 लाख इनको दिया है kkr ने, तो डेफिनेटली ये इनके सबसे बड़े गेंदबाज होंगे। ipl में ये वापसी करेंगे। तो देखते हैं मिचेल स्टार्क सबसे महंगे खिलाड़ी इस आईपीएल में क्या कुछ करके दिखाते हैं और क्या kkr के नीड को वो कंप्लीट कर पाते हैं या नहीं। बाकी उम्मीदें तो स्टार्क से काफ़ी ज़्यादा हैं हम सभी को। उसके अलावा मुजीबुर रहमान भी हैं जो कि एक अफगानिस्तान स्पिनर है, अच्छे स्पिन गेंदबाजी ये करना जानते हैं। अगर kkr की प्लेइंग इलेवन में इनको मौका मिलता है तो ये अच्छी गेंदबाजी करके देने वाले हैं, तो ये एक अच्छे ऑप्शन है कहीं ना कहीं kkr के लिए। उसके अलावा इनके पास चेतन सकरिया है जिनको इन्होंने ऑक्शन से खरीदा है, मिडिल ओवर में अच्छी गेंदबाजी करके दे सकते हैं और एक बेटर इंडियन ऑप्शन इनके पास है चेतन सकरिया के रूप में। और हर्षित राणा भी हैं जो कि एक भारतीय गेंदबाज हैं, ये भी ipl 2024 में हमें kkr के लिए एज ए बॉलर दिखाई देने वाले हैं। 2023 में भी इन्हें इन्हें हमने देखा था आईपीएल में, 2024 में भी इनको kkr के तरफ ही देखेंगे। वैभव अरोड़ा को हमने पंजाब के टीम में खेलते हुए देखा है, ipl 2024 में ये kkr के टीम का हिस्सा होने वाले हैं। पंजाब के लिए जब ये खेले थे तो उसमें इन्होंने अच्छी गेंदबाजी की थी पंजाब किंग्स के लिए, तो कुछ उसी गेंदबाजी की उम्मीद kkr के फैंस को है वैभव अरोड़ा से। वरुण चक्रवर्ती इनके पास एक स्पिनर है जो कि इनके सबसे बड़े सबसे डिपेंडेबल स्पिन गेंदबाज होने वाले हैं ipl 2024 के लिए विदाउट एनी डाउट। तो इनका परफॉर्मेंस भी अच्छा रहता है, तो इनसे तो हमेशा ही अच्छी उम्मीदें रहती हैं। सुयास शर्मा जिन्होंने लास्ट ईयर अपना जलवा दिखाया था kkr के लिए, ipl 2024 में एक बार फिर से ये तैयार हैं। इनके बारे में आपको पता ही होगा, स्पिन गेंदबाज हैं और लास्ट ईयर इन्होंने अच्छी परफॉर्मेंस की थी फॉर Kolkata Knight Riders. तो इनकी गेंदबाजी जो है वो हमें ipl 2024 में बेहतर दिख रही है, एटलीस्ट पिछले साल के मुकाबले इस साल तो इनकी गेंदबाजी काफ़ी बेहतर है। गंभीर के आने से कहीं ना कहीं इस टीम में थोड़े चेंजेस हुए हैं, कुछ वीकनेस तो है इनके टीम में, जैसे कि ऑलराउंडरों का डिपार्टमेंट हो गया, उसमें कुछ और बेहतर खिलाड़ी चाहिए थे। विकेट कीपर के कैटेगरी में भी थोड़े और बेहतर खिलाड़ियों की जरूरत थी, लेकिन बॉलिंग की जो डिपार्टमेंट है वो इनकी पूरी तरह से कंप्लीट दिख रही है। बैटिंग भी ठीक ठाक है, बढ़िया बल्लेबाज इनके पास है, तो हम यहाँ पे बॉलिंग को जो है वो 10 में से 9 स्टार देने वाले हैं kkr के स्क्वाड में। और ओवरऑल अगर इनके स्क्वाड का एनालिसिस करें तो 10 में से 8 स्टार Kolkata Knight Riders के टीम को मिलता है ipl 2024 के सीजन के लिए। अब हो सकता है कि 10 में से 10 वाला परफॉर्मेंस kkr की टीम दे दे, क्योंकि ये एनालिसिस तो सिर्फ ऑन द पेपर है, फील्ड पे क्या होगा इसका कोई भी प्रेडिक्शन नहीं कर सकता, वो सिर्फ टीम ही आपको बताएगी आईपीएल के मैचेस में। तो आप हमें बताइए कि क्या kkr की टीम इस साल प्लेऑफ में जाएगी या नहीं, अभी comment करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करिए और ऐसे ही वीडियो हमने मुंबई चेन्नई की भी बनाई है तो चैनल को विजिट करें और telegram पे ज्वाइन कर लें जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। वहां पे क्रिकेट से जुड़ी हर खबर हम सबसे पहले देते हैं।